हे गाइस, आज की ब्रांड न्यू वीडियो में आप सभी का दिल से दिल से दिल से स्वागत है। तो आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है गाइस, क्योंकि आज की वीडियो में हम लोग कंपेयर करने वाले हैं OnePlus Nord versus Pixel 4a और जानेंगे कि 30k के अंदर आपको इन दोनों स्मार्टफोन में से कौन सा स्मार्टफोन Gaming के लिए परचेस करना चाहिए। सो गाइस, मैं आपको पहले ही बता दूं कि 30k के अंदर सिर्फ ये दो ही स्मार्टफोन नहीं आते, बहुत सारे ऐसे स्मार्टफोन भी हैं जो 30k के अंदर आते हैं और इससे अच्छी परफॉर्मेंस आपको प्रोवाइड कर देते हैं, जैसे कि Realme X3 हो गया, Redmi का K20 Pro हो गया। तो ये भी दोनों स्मार्टफोन काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस आपको प्रोवाइड कर देते हैं 30k के अंदर। लेकिन आपको इन्हीं दो स्मार्टफोन में से कोई भी एक स्मार्टफोन परचेस करना है, प्लस आप कंफ्यूज हो रहे हैं कि Gaming के लिए, प्लस ओवरऑल अगर देखें तो किसी भी चीज़ के लिए इन दोनों स्मार्टफोन में से चूज़ करना पड़े तो आप कौन सा स्मार्टफोन परचेस करना चाहेंगे। तो आज की वीडियो में हम इसी के बारे में बात करेंगे। तो वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। तो चलिए बिना किसी देरी के हमारी आज की अमेजिंग वीडियो को शुरू करते हैं। सो गाइस, सबसे पहले हम इसके स्पेसिफिकेशन से कंपेयर कर लेते हैं कि आपको दोनों के स्पेसिफिकेशन में आपको क्या डिफरेंस देखने को मिल जाएगा। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं इनके डिस्प्ले के बारे में। तो पिक्सल 4 में आपको जो डिस्प्ले देखने को मिलता है वो आपको O L E D full H D plus display देखने को मिलता है, लेकिन वो एक नॉर्मल सिक्सटी हर्ट्ज रिफ्रेशिंग रेट वाला डिस्प्ले है। तो नो डाउट उसकी क्वालिटी तो आपको किसी भी तरीके से डिसअपॉइंट नहीं करेगी। प्लस इसकी जो शार्पनेस है वो OnePlus Nord के कंपेरिजन में थोड़ी ज़्यादा ही है। लेकिन OnePlus Nord में जो आपको डिस्प्ले देखने को मिलता है वो as compare to Pixel 4a थोड़ा बड़ा भी देखने को मिलता है। जैसे कि pixel 4a का अगर फाइव इंच का है तो वही आपको नॉर्ड में सिक्स इंचेस का देखने को मिल जाएगा। तो अगर आप फोर फिंगर सिक्स फिंगर ऐसी Gaming करते हो तो आपको बड़ा डिस्प्ले बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा Gaming के लिए। लेकिन बात करते हैं इस डिस्प्ले के स्पेसिफिकेशन के बारे में, तो OnePlus Nord में आपको नाइन्टी हर्ट्ज रिफ्रेशिंग रेट वाला एक full H D plus AMOLED display देखने को मिल जाता है। तो डिस्प्ले की क्वालिटी के मामले में भी यहाँ पे आपको कोई भी डिफरेंस देखने को नहीं मिलेगा, दोनों में ही बहुत ही अच्छी क्वालिटी देखने को मिल जाएगी। लेकिन वही बात आती है डिस्प्ले के साइज़ के बारे में, तो डिस्प्ले के साइज़ में यहाँ पे क्लियर विनर निकल के आता है OnePlus Nord। और बात करते हैं इसके रैम और रोम के बारे में, तो रैम में आपको दोनों में ही L P D D R four X RAM का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा और रोम में आपको देखने को मिल जाएगा U F S two point one ROM का सपोर्ट। तो रैम और रोम के मामले में दोनों में ही यहाँ पे आपको सिमिलर रैम और रोम देखने को मिल जाती है। बात कर लेते हैं यहाँ पे बैटरी डिपार्टमेंट के बारे में, तो बैटरी में यहाँ पे पिक्सल 4a में देखने को मिल जाएगी आपको तीन हज़ार एक सौ चालीस एम एच की बैटरी, जो कि देखा जाए तो बहुत ही ज़्यादा छोटी बैटरी है विद अठारह वाट फास्ट चार्जर के साथ में। और उसके कंपैरिजन में हम बात करते हैं OnePlus Nord के बैटरी के बारे में, तो वहाँ पे आपको चार हज़ार एक सौ पंद्रह एम एच की बैटरी देखने को मिल जाएगी विद थर्टी वाट फास्ट चार्जर के साथ में। तो बैटरी के मामले में यहाँ पे भी क्लियर विनर निकल के आता है OnePlus Nord, क्योंकि यहाँ पे आपको ज़्यादा बैटरी भी देखने को मिलती है और ज़्यादा आउटपुट वाला चार्जर भी देखने को मिल जाता है। देखा जाए तो दोनों ही स्मार्टफोन की ऑप्टिमाइजेशन बहुत ही ज़्यादा तगड़ी आपको देखने को मिल जाएगी। लेकिन यहाँ पे एडवांटेज देखने को मिल जाता है यहाँ पे OnePlus Nord में, क्योंकि यहाँ पे आपको थर्टी वाट का फास्ट चार्जर देखने को मिलता है, जो कि आपकी बैटरी को बहुत जल्दी चार्ज भी कर देगा। और बात करते हैं इन दोनों स्मार्टफोन के सबसे बड़े हाईलाइट है इन दोनों स्मार्टफोन के प्रोसेसर के बारे में, तो पिक्सल 4 में आपको देखने को मिल जाता है स्नैपड्रैगन का सेवन थर्टी जी, जो कि देखा जाए तो एक ऑक्टा कोर प्रोसेसर है और ये जो प्रोसेसर है वो सेवन एन एम पे बेस्ड है। लेकिन गाइस मैं बता दूं कि जो प्रोसेसर है वो फोर जी प्रोसेसर है। और वही बात करते हैं OnePlus Nord के प्रोसेसर के बारे में, तो वहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है स्नैपड्रैगन का सेवन सिक्सटी फाइव जी, जो कि एक ऑक्टा कोर प्रोसेसर है और वो भी सेवन एन एम पे बेस्ड है, लेकिन वो जो प्रोसेसर है वो फाइव जी प्रोसेसर है। वैसे देखा जाए तो अभी इंडिया में इस फाइव जी होने का भी कोई ज़्यादा एडवांटेज देखने को नहीं मिलेगा आपको भी एक दो साल तक, लेकिन जो आपको पावरफुल प्रोसेसर देखने को मिलता है वो आपको OnePlus Nord में ही देखने को मिलता है। क्योंकि अगर बात करते हैं दोनों के PUBG ग्राफिक्स के बारे में तो यहाँ पे पिक्सल 4 में आपको स्मूथ में अल्ट्रा ग्राफिक्स का सपोर्ट देखने को मिलता है और वही OnePlus Nord में आपको स्मूथ में एक्सट्रीम ग्राफिक्स का सपोर्ट देखने को मिलता है। और अगर आप सोचते हैं कि OnePlus Nord में आपको 90 हर्ट्ज रिफ्रेशिंग रेट वाला डिस्प्ले देखने को मिलता है तो वहाँ पे आपको 90 सपोर्ट देखने को मिलेगा इन फ्यूचर, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होने वाला है। जी अगर यहाँ पे आपको बाय डिफॉल्ट अब स्मूथ और एक्सट्रीम का ही सपोर्ट देखने को मिलेगा और वो 90 प्लस आगे फ्यूचर में सपोर्ट नहीं करेगा। लेकिन बात करते हैं दोनों की परफॉर्मेंस प्लस गेम प्ले के बारे में, तो गेम प्ले में आपको दोनों में ही कोई प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगी। पिक्सल 4a बहुत ही अच्छी तरीके से 40 एफपीएस को मेंटेन कर पाता है और OnePlus Nord की बात करें तो 60 एफपीएस में वो 50 एफपीएस बहुत ही अच्छी तरीके से कॉन्स्टेंटली आपको प्रोवाइड कर देता है। तो दोनों की गेम प्ले में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, दोनों में ही आपको अच्छी गेम प्ले में देखने को मिलेगी। लेकिन वहाँ पे एडवांटेज देखने को मिलेगा आपको OnePlus Nord में, क्योंकि वहाँ पे 40 से ज़्यादा 50 एफपीएस वो कॉन्स्टेंटली मेंटेन कर पाता है 60 एफपीएस में। और बात कर लेते हैं इनके कुछ अदर फीचर के बारे में, जैसे कि इनके सेंसर्स। तो आप दोनों में ही आपको सारे के सारे सेंसर्स देखने को मिल जाएंगे, including physical gyroscope. Pixel 4a में आपको एचडीआर का तो सपोर्ट दिया, लेकिन वहाँ पे HDR10 का सपोर्ट वहाँ पे दिया नहीं गया। लेकिन 730G होने के कारण आप उसमें HDR में गेमिंग नहीं कर सकते बाय डिफॉल्ट, लेकिन OnePlus Nord में आप बहुत ही अच्छी तरीके से गेमिंग कर सकते हैं। तो अगर 30k के अंदर आपको स्मार्टफोन ढूंढ रहे हैं और आप इन दोनों ही स्मार्टफोन को लेना चाहते हैं तो इन दोनों स्मार्टफोन में से OnePlus Nord आपके लिए अच्छा ऑप्शन हो सकता है। और गाइस मैं आपको बता दूं कि 30k के अंदर यही दो ऑप्शन आपको देखने को नहीं मिलेंगे, और भी बहुत सारे स्मार्टफोन है, जैसे कि Realme का X3 हो गया, Redmi का K20 Pro हो गया, तो इन दोनों स्मार्टफोन को भी आप देख सकते हैं। लेकिन अगर आप इन दोनों ही स्मार्टफोन में कंफ्यूज्ड हैं तो आप no doubt OnePlus Nord को चूज़ कर सकते हैं, वो आपके लिए बहुत ही बेटर ऑप्शन होगा। तो गाइस इस वीडियो में बस इतना ही था। आपका क्या ओपिनियन है इन दोनों स्मार्टफोन के बारे में मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और हाँ, अगर आपने इस वीडियो को अभी तक लाइक एंड शेयर नहीं किया तो क्या कर रहे हो भाई, क्या कर रहे हो, लाइक करो यार, शेयर करो। और हाँ गाइस हमारे चैनल को Subscribe करके ही जाना, क्योंकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो आपसे बिल्कुल भी मिस नहीं होनी चाहिए। तो चलिए मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हैव अ गुड डे।